जय माता दी मित्रों। मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मित्रों, अनंत चतुर्दशी 2022 में कब है? 8 सितंबर को या 9 सितंबर को? इसका सही तिथि किस दिन है, शुभ मुहूर्त कब है और पूजा विधि किस प्रकार से है और किस प्रकार से आप गणपति विसर्जन मुहूर्त कर सकते हैं, मित्रों इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं। और अनंत चतुर्दशी के दिन किस प्रकार से आप पूजा उपासना करके भगवान विष्णु जी को प्रसन्न कर सकते हैं और कौन से मंत्रों का उच्चारण करना इस दिन बेहद शुभ माना जाता है, बेहद शानदार, बेहद ही अच्छा माना जाता है, मित्रों आप सभी को बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि ऐसी ही नॉलेजफुल जानकारी आपको मिल सके। तो मित्रों, अनंत चतुर्दशी व्रत का हिंदू धर्म में काफ़ी महत्व है। इस व्रत पर्व को अनंत चौदस के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन कई अवतारों के भगवान भगवान विष्णु को याद करते हैं। हिंदू कैलेंडर में भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष के चौदहवें दिन आने वाला यह त्यौहार एकता और एक समान भाईचारे की भावना का जश्न मनाता है। अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान विष्णु जी को प्रणाम करके उसकी पूजा पर धागा बांधना जाता है। यह धागा या तो रेशम का धागा या सूती का धागा हो सकता है। इसमें चौदह गांठें होनी चाहिए। गणेश विसर्जन भी अनंत चौदस के दिन ही मनाया जाता है। पूरे देश इस पर्व को बड़े ही जोश और उत्साह के साथ मनाता है। और इस साल अनंत चतुर्दशी का त्यौहार किस दिन मनाया जाएगा, इसका शुभ मुहूर्त कब होगा और कौन से शुभ मुहूर्त में भगवान विष्णु जी की पूजा करने से आप लोगों को अनुवांछित फल मिल सकता है, आइए इस वीडियो में आपको हम बताते हैं। तो मित्रों, इस साल अनंत चतुर्दशी का त्यौहार 9 सितंबर 2022 दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। मान्यता है कि जो भी भगवान श्री हरि विष्णु जी की पूजा विधि पूर्वक करते हैं उनके सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और इस दिन सच्चे मन से पूजा करने से भगवान विष्णु जी प्रसन्न होकर भक्तों के सारे दुखों को दूर करते हैं। आइए चतुर्दशी की पूजा विधि और महत्व को जानते हैं। चतुर्दशी तिथि प्रारंभ होगी 8 सितंबर 2022 गुरुवार की संध्याकाल चार बजकर तीस मिनट पर। चतुर्दशी तिथि समाप्त होगी 9 सितंबर 2022 शुक्रवार दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर। वहीं अनंत चतुर्दशी पूजा का शुभ मुहूर्त 9 सितंबर 2022 शुक्रवार प्रातःकाल छह बजकर तीस मिनट से प्रारंभ होकर दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक रहने वाला है। मित्रों, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लक्ष्मीपति भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा आप लोगों पर बनी रहे, इसके लिए जय श्री हरि विष्णु।